शीना और गॉजिन सुयंग के कहने पे डिनर पे तो आ जाते हैं, बट इन तीनों के मिलने से ये डिनर काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होती है। सुयंग इस कोशिश में होती है कि किसी तरह से गॉजिन उसे अटेंशन दे। वहीं गॉजिन सुयंग के हर बात पे उसे सीधे मुंह रिप्लाई देने के बजाय ताने मार रहा होता है। और वैसे भी गॉजिन का ताना मारना कहीं ना कहीं जायज भी है, क्योंकि बारह साल पहले सुयंग ने उसका दिल जो तोड़ा था। लेकिन सुयंग और गॉजिन के बीच की बातों को सुनकर भी शीना समझ नहीं पा रही होती है कि इन दोनों के बीच कुछ तो है जो उसे अभी तक मालूम नहीं चला है। शीना को लग रहा होता है कि गॉजिन की तो आदत ही है लोगों से रूडली बात करना, इसलिए वो यहाँ पर भी सुयंग से रूड वे में बात किए जा रहा है। सुयंग भी गॉजिन की तानों को सुनकर बुरा नहीं मानती है और उसे लगता है कि एमनेशिया के कारण से ही गॉजिन मेरे प्यार को भूल गया है और अगर उसे मेरा प्यार याद रहता तो वो कभी भी मुझसे ऐसे बात नहीं करता। इन दिनों में बातें बातें चली रही होती है कि सुयंग सीना और गॉजिन से पूछती है कि तुम दोनों को एक दूसरे से कैसे प्यार हो गया और तुम दोनों को एक दूसरे में सबसे अच्छा क्या लगता है। इस सवाल में शीना का मुंह तो देखने लायक होता है। उसे गॉजिन तो चंडाल टाइप का आदमी लगता है, तो फिर वो सोच में पड़ जाती है कि सुयंग को मैं अब क्या बोलूं। इनफैक्ट उसके मन की बात एक मिनट के लिए उसकी जुबान पर भी आ जाती है और वो कहने लगती है कि इस आदमी में तो जरा भी मैनर्स नाम की चीज ही नहीं है। लेकिन फिर उसे गॉजिन को देखकर याद आता है कि मुझे इसके बारे में अच्छा ही बोलना होगा, वरना ये फिर मुझे जेल भेजने की धमकियां देगा। इसलिए शीना सुयंग को बोलती है कि गॉजिन बहुत ही काइंड हार्टेड आदमी है और उसकी यही बात मुझे उसे प्यार करने पे मजबूर करती है। अब गॉजिन भी शीना के बारे में सुयंग को बोलता है कि शीना के बेस्ट बात ये है कि वो मुझे कभी भी छोड़ के नहीं गई है, वो हमेशा से मेरे साथ ही रही है। ये बात गॉजिन जानबूझकर सुयंग को सुना रहा है क्योंकि बारह साल पहले सुयंग उसे छोड़कर चली गई थी। डिनर के बाद ये लोग अब कॉफी मंगवाते हैं और गलती से वेटर के हाथ से कॉफी शीना पे गिर जाती है, जिसकी वजह से उसका हाथ थोड़ा सा जल जाता है। ये देखे तो गॉजिन पूरा पोसेसिव बिहेव करने लगता है। वो वेटर को भी उसकी गलती के लिए बहुत डांटने लगता है, जिसपे शीना उसे बोलती है कि मैं ठीक हूँ। शीना को तो हाथ में जलन हो रही होती है, इसलिए वो यहाँ से वॉशरूम चली जाती है। शीना ये भी सोच रही होती है कि हाथ मेरा जला फिर अपसेट गॉजिन क्यों हो गया है, मगर उसे लगता है कि जरूर ये भी उसके एक्टिंग का कोई पार्ट होगा, वरना वो तो मेरी कभी भी परवाह ही नहीं करता है। इधर सुयंग तो मौके का फायदा उठाकर गॉजिन को अकेले देखकर उसे पास्ट की बातें बोलने लगती है कि तुम्हें याद नहीं है पर हम दोनों साथ में इसी रेस्टोरेंट में आया करते थे। गॉजिन भी कहता है कि पास्ट में क्या हुआ है वो मुझे याद नहीं करना है, मेरे लिए तो मेरा प्रेजेंट ही बहुत खूबसूरत है। ये सब कहकर गॉजिन सीना के पास जाने लगता है, बट सुयंग उसे रोककर कहने लगती है कि काश शीना की जगह मेरा हाथ जला होता, शायद तब तुम्हें फर्क पड़ता, क्योंकि तुम्हें मेरे दिल का हाल तो दिख ही नहीं रहा है, तुम्हें ये दिख ही नहीं रहा है कि मैं तुमसे कितना ज्यादा प्यार करती हूँ, और अगर एमनेशिया के कारण तुम मुझे भूल गए हो तो प्लीज मुझे याद करने की कोशिश करो। सुयंग के ये सब कहने से गॉजिन बहुत ज्यादा अपसेट हो जाता है। वो घर जाके भी अपने रूम में सुयंग की बातों को सोचने लगता है कि इसी वक्त शीना आती है और उसे वही बॉक्स जिसमें इवेंट वाले एक्सेसरीज थे दिखाकर बोलती है कि ये तीन दिनों से एक ही जगह पे पड़ा हुआ है, तो मैं इसे स्टोरेज रूम में रखने जा रही हूँ। शीना का हाथ जल गया था तो गॉर्जन भी उसे बोलता है कि तुम रहने दो, इसे मैं रख दूंगा। ये दोनों एक दूसरे के हाथ से बॉक्स लेने में लगे होते हैं कि इसी दौरान गलती से बॉक्स जमीन पे गिर जाती है। शीना बॉक्स में इयररिंग्स को मिसिंग देखती है और वो खुद में बोलने लगती है कि मैंने तो इयररिंग्स इसी में रखा था, पता नहीं कहाँ चले गए। शीना की बात को गॉर्जन भी सुन लेता है और फिर वो ताने मारकर बोलता है कि तुमने मुझे पहले उल्लू बनाकर धोखा तो दिया ही था, मगर अब तुम मेरे सामान को भी चुराने लगी हो। ये बोलकर गॉर्जन तो आराम से डोर क्लोज करके अपने रूम में चला जाता है, पर पीछे से शीना भी आती है और चोरी वाले बात पे वो गॉर्जन पे चिल्लाकर बोलने लगती है कि अभी के अभी तुम मुझसे माफी मांगो। गॉर्जन तो शीना के रवैये को देखकर हैरान हो जाता है, मगर शीना रुकती नहीं है। वो गॉर्जन को पीटना भी शुरू कर देती है और शीना को देख के लग रहा होता है कि आज तो वो गॉर्जन को मार के उसकी जान ले ही लेगी, लेकिन गॉर्जन भी कम नहीं है। वो शीना को ऐसे करते देख उसे भी पिलो से मारना स्टार्ट कर देता है। दोनों में काफी ज्यादा और काफी देर तक पिलो फाइट चलती है। ये फाइट देखकर सच में बहुत मजा आ रहा होता है। लास्टली शीना अपने पिलो से मारकर गॉर्जन को जमीन पर गिरा देती है और गुस्से से चिल्लाकर उसे कहती है कि अब से मैं तुम्हारी सेक्रेटरी या तुम्हारी हॉस्टेज नहीं हूँ, तुम्हारा जितना भी डेप्ट है मैं उससे कैसे भी करके चुका दूंगी, और अगर तुम्हें मुझे जेल भिजवाना है तो तुम वो भी कर सकते हो, मुझे वो भी मंजूर है, पर तुम्हारे जैसे इस कमबैक के साथ रहकर मुझे अपनी लाइफ फिर से हेल नहीं बनानी है। वैसे भी एक बार तो मुझे अंदाजा हो चुका है कि मरने का डर क्या होता है, इसलिए अब से मैं अपनी लाइफ को खुशी से बिताना चाहती हूँ। ये सब कहकर शीना तो चली जाती है और गॉर्जन उसे हैरानी में देखते रह जाता है। वैसे भी शीना जब गुस्साती है तो गॉर्जन की चंडालपंथी तक उसके सामने नहीं चलती है। इसके बाद अगली सुबह गॉर्जन जैसे ही ऑफिस आता है तो उसे मिसमा कॉल करके बताती है कि आज आपको एक मॉक एग्जाम के रिव्यू वीडियो शूट करवानी होगी। गॉर्जन तो शूट के लिए चला जाता है, पर थोड़ी देर बाद ऑफिस में शीना भी अपना रेजिग्नेशन लेटर देने को आती है, लेकिन यहाँ आने पे उसे गॉर्जन तो नहीं मिलता है, मगर शूटिंग वाले साइड से Director का कॉल उसे आता है और वो कहता है कि मॉक एग्जाम के मॉनिटरिंग फाइल्स ऑफिस में ही छूट गए हैं, जिसे तुम लेकर आओ। शीना मना नहीं कर पाती है और फाइल्स को लेकर वो शूटिंग वाले लोकेशन पे चली जाती है। गॉर्जन और शीना सेट पे एक दूसरे को देखकर गुस्से में मुंह बनाने लगते हैं। गॉर्जन तो फिर भी शीना को एटलीस्ट देख रहा होता है, बट शीना उसकी ओर ठीक से देखती तक नहीं है। थोड़ी देर बाद शूटिंग शुरू हो जाती है, लेकिन अचानक से ही गॉर्जन के पीछे वाली कैमरा लाइट उस पर गिरने वाली होती है। शीना भी ये देखती है और बिना देर किए वो गॉर्जन को बचाने के लिए आगे आ जाती है। शीना गॉर्जन को बचा तो लेती है, पर उसके पैर में थोड़ी सी चोट आ जाती है। फिर भी शीना अपनी चोट को छोड़कर गॉर्जन के लिए फिक्र कर उससे पूछने लगती है कि आप ठीक तो हैं, आपको कुछ हुआ तो नहीं है। गॉर्जन शीना को अपनी फिक्र ना करके उसकी जान बचाते देखकर हैरान हो गया था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि शीना ने उसके लिए अपनी परवाह कैसे नहीं की, और बस इसी मोमेंट से गॉर्जन को शीना से और भी ज्यादा प्यार हो जाता है। आखिर आज तक किसी ने भी खुद से ज्यादा गॉर्जन की परवाह नहीं की थी। इसके बाद गॉर्जन शीना की फिक्र करते हुए उसे गोद में उठा लेता है और यहाँ से सीधा हॉस्पिटल लेके चला जाता है। हॉस्पिटल में डॉक्टर भी शीना की चोट को देखकर गौजिन को बोलते हैं कि ये बस छोटी सी चोट है जो कि जल्द ही ठीक हो जाएगी। पर गौजिन तो शीना के लिए बहुत ज्यादा वरीड हो गया था। उसे लग रहा था कि कल मेरे साथ डिनर पे जाने से शीना का हाथ जल गया था और आज मुझे बचाने के चक्कर में ही उसे चोट आ गई है। इसके बाद शीना को कार ड्राइव करके वो अपने साथ अपने ऑफिस ले आता है और एलिवेटर में उसे कहता है कि तुम्हें आज काम करने की ज़रूरत नहीं है। अब उसके ये सब कहने से कहीं शीना उसकी कंसर्न को नोटिस ना कर ले, इसलिए वो दोबारा से कहता है कि मैं तुम्हें काम से इसलिए जाने को नहीं बोल रहा हूँ ताकि तुम जाके घर पे रेस्ट करो, बल्कि मैं तो तुम्हें कल रात की पिलो फाइट जिससे मेरा घर गंदा हो गया है उसे क्लीन करने को बोल रहा हूँ। इसके बाद कल गौजी ने शीना पे इयरिंग चुराने का जो ब्लेम लगाया था उसके लिए वो शीना को सॉरी भी कह देता है, जिसपे शीना का कल वाला सारा गुस्सा भी खत्म हो जाता है। आज का दिन बीत जाता है, पर अगली सुबह जब फिर से गौजिन शीना के साथ ऑफिस आता है तो उसकी नज़र तो शीना से हट ही नहीं रही होती है। वो छुप छुप के शीना को मजनू की तरह देखे जा रहा होता है। और तो और जब ऑफिस के इंस्ट्रक्टर्स शीना से हंस के बातें करते हैं तो गौजिन को इतनी ज़्यादा जेलसी होती है कि वो उन सबको एक एक करके गुस्से में बहुत डांटता है। और ये तो हम सबको मालूम ही है कि गौजिन इतना खतरनाक वाला ताना मारता है कि उसके तानों को सुन के कोई इंसान सुसाइड कर ले। वैसे ही ये इंस्ट्रक्टर भी बहुत खुश थे, लेकिन गौजिन के तानों को सुनकर अब इनका मुंह रोने जैसा बन गया है। सुयंग आज गौजिन की कंपनी में मिस्टर पार्क से बातें करने को आती है। दरअसल सुयंग अपने इंस्टीट्यूट के लिए बेस्ट टीचर्स ढूंढ रही है और वो यहाँ पर मिस्टर पार्क जो कि सीसेट के टीचर हैं उन्हें बेहतरीन ऑफर देकर कि मैं आपको आपका खुद का एक स्टडी चैनल प्रोवाइड करूंगी जिस पे आपके अपने स्टूडेंट्स होंगे, ये बोलकर उन्हें अपने इंस्टीट्यूट में हायर होने के लिए कन्विंस भी कर लेती है। फिर वो यहाँ से निकल रही होती है कि उसे गौजन मिल जाता है। असल में तो सुयंग यही चाहती थी कि वो यहाँ पर आए और उसे गौजन मिले, मगर इस बार सुयंग गौजिन के सामने पास्ट की बात नहीं करती है, बल्कि सीधे उसे अपने साथ लंच में चलने को बोलती है। और अगर गौजिन उसे मना करेगा तो वो शीना को उन दोनों की पास्ट की सारी बातें बता देगी। अब क्योंकि गौजिन के लिए शीना बहुत इंपॉर्टेंट हो चुकी है तो वो नहीं चाहता है कि शीना को शोयंग के बारे में कुछ भी मालूम हो, इसलिए वो भी शोयंग की बात को मान लेता है। लेकिन यहाँ पर गौजिन और सुयंग को एक साथ शीना भी देख लेती है और उसके दिमाग में ये बात चलने लगती है कि सुयंग और गौजिन एक दूसरे को पहले से कैसे जानते हैं। सीना ऑफिस के इंस्ट्रक्टर्स के लिए सैंडविच और जूस लेकर ऑफिस आ रही होती है कि आज रास्ते में उसे हाई स्कूल की कुछ गर्ल्स मिलती है। ये गर्ल्स गौजिन की बहुत बड़ी फैन है और क्योंकि शीना ने गौजिन से एंगेजमेंट किया है, वो उसकी फियांसे है, तो ये बात इन हाई स्कूल गर्ल्स को पसंद नहीं आ रही है, इसलिए आज ये यहाँ शीना को परेशान करने के लिए आई हैं। तो इसी सीन के साथ ये पार्ट खत्म हुई। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thanks watching.